Ayodhya में भगवान राम के बाल स्वरूप की प्रतिमा विराजमान हो गई है, लेकिन तमाम मूर्तिकारों को प्रभु की मूर्ति बनाने का सौभाग्य नहीं मिला। इसके बावजूद राजस्थान के युवा मूर्तिकार Navratna Prajapati ने नए आयाम छूने में सफलता प्राप्त की है। इस कलाकार ने पेंसिल की नोक पर काम करते हुए अत्यंत सूक्ष्म Shri Ram की कलाकृति बनाई है, जो देखकर आप भी हैरान हो जाएंगे और आपके भी हृदय से निकलेगा Jai Shree Ram. आपको बता दें, युवा artist Navratna Prajapati का योगदान धार्मिक और सांस्कृतिक विरासत को नए रूप में प्रस्तुत करने में समर्थ है, जो कि समृद्धि और समरसता का प्रतीक है। इस कला के शिल्प कला में उनकी प्रतिभा से भरा हुआ या अद्वितीय कृति आपके मन को छू जाएगा और जय Shri Ram की आराधना की भावना को जगाएगा। Navratna Prajapati से Navtej TV ने खास बातचीत की।
22 जनवरी 2024 को हमारे देश Ayodhya में Shri Ram की मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा की जा रही है। मैंने भी एक अच्छा और सुंदर सा कार्य किया है, वो पेंसिल की नोक पर। पेंसिल की जो नोक होती है उसके ऊपर मैंने Shri Ram जी की बहुत ही अच्छी सुंदर छवि बनाई है।
हिंदुओं की आस्था के प्रतीक प्रभु Shri Ram 22 जनवरी 2024 को अपने महल में विराजेंगे। इस उत्सव को सेलिब्रेट करने के लिए हर एक व्यक्ति अपनी अपनी तरीके से भगवान Shri Ram को रिझा रहा है, उन्हें मना रहा है, क्योंकि कहते हैं ना कि आस्था बहुत बड़ी चीज़ है और यही आस्था हमें कुछ विशेष करने की शक्ति भी देती है। मेरे पीछे आप ये मूर्तियां देख रहे हैं, इन मूर्तियों को गढ़ने वाले Navratna Prajapati जी आज हमारे साथ मौजूद हैं। नवरत्न जी, पहले तो बहुत बहुत आपका स्वागत Navtej TV में। आपसे जानना चाहेंगे, एक विशेष आपने आकृति बनाई है भगवान Shri Ram की। वैसे तो Shri Ram लला के लिए तीन अलग-अलग मूर्तियों का चयन, अ, किया गया था, जिसमें से एक मूर्ति फाइनल कर ली गई है। पाँच फीट से ज़्यादा की वो बड़ी मूर्ति है और कई महीने उसको बनने में लगे हैं। लेकिन आपने जितनी विशाल छवि प्रभु Shri Ram की है, आपने उसके उलट एक काम करा है। जानना चाहेंगे उस काम के बारे में।
हाँ जी, सभी को नमस्कार। मैं Navratna Prajapati. अभी आप जो देख रहे हैं, जो छवि जो मैंने बनाई है पेंसिल की जो नोक पे है Shri Ram जी की, वो इतनी सूक्ष्म छवि है कि आप इसको नंगी आंखों से कभी देख नहीं सकते, उसको लेंस की आवश्यकता पड़ती है। अभी आपने जो कहा ना कि सारे लोग ये बड़ी-बड़ी मूर्तियाँ बना रहे हैं और आप इतनी छोटी मूर्ति क्यों बना रहे हो, क्योंकि उस मूर्ति के अंदर मेरे पीछे एक तात्पर्य ये था कि जो प्रभु Shri Ram थे वो मर्यादा पुरुषोत्तम थे, उसमें कई गुण थे उनमें, और उन गुणों के हिसाब से उन गुणों को देखते हुए मैंने देखा कि जो पेंसिल की जो नोक है ना, ये भी एक चैलेंजर का रूप था, क्योंकि पेंसिल की नोक पे बनाना मूर्ति इतना सरल नहीं होता, क्योंकि इस मूर्ति में कि एक तो नाप तोल नहीं होती है, एक इसके अंदर पर ड्राइंग नहीं कर सकते हैं, इसमें क्या डायरेक्ट अपना काम करते हैं। और इसके अंदर ये जैसे क्रिकेट के अंदर जब कई खिलाड़ी होता है, एक गलत शॉट मार देता है ना, तो वो, वो ग्राउंड से आउट हो जाता है। तो उसी प्रकार से इसको भी बड़े ध्यान से देख के वही छवि मैंने बनाई है प्रभु Shri Ram जी की।
जी, इसकी प्रेरणा आपको कहाँ से मिली?
इसकी प्रेरणा मुझे सारे जैसे कई लोग बड़ी बड़ी मूर्तियाँ बनाते हैं, तो मेरे शुरू से मेरे काम की कुछ अलग करके काम करूँ मैं, मेरे मन में भी ये रहता है कि अलग अलग हटके जो काम किया था उसका मज़ा ही अलग होता है। तो इसकी प्रेरणा मुझे यूट्यूब में देख के और Shri Ram जी की छवि जो इक्यावन वो इंच वो पाँच फुट और इक्यावन जो इंच की जो भी बना रहे हैं उसको देख के आई मुझे, क्यों क्यों नहीं वो भी एक ब्लैक पत्थर के अंदर बनाई गई, क्योंकि पेंसिल भी एक ब्लैक पत्थर की होती है, तो उस ब्लैक पत्थर को देख के मेरे पेंसिल को मैंने चयन किया। मैंने
इससे पहले भी जैसा कि इस दीवार पे हम देख पा रहे हैं कई प्रकार के रिकॉर्ड्स यहाँ पर है, तो इससे पहले भी आपने सूक्ष्म चीज़ें आपने बनाई है, वो क्या-क्या है?
जो सूक्ष्म जो चीज़ें मैंने जो बनाई है वो है पेंसिल की नोक पे एक महाराणा प्रताप है, वल्लभ भाई पटेल जी है, महात्मा गांधी जी है, और हमारे माननीय श्री प्रधानमंत्री जी नरेंद्र मोदी जी भी है। उसके बाद जो मिनीचर जो काम में है, दो एम एम की लकड़ी की चम्मच थी, वो काफ़ी वायरल होती है दो पिछले साल। और उससे पहले जो मैंने पेंसिल जो लीड होती है उसको निकाल के जिसे हम ग्रेफाइट कहते हैं, उसके अंदर एक सौ एक कड़ी चैन की बनाई थी। उसकी सबसे बड़ी खासियत क्या थी कि बिना तोड़े बिना जोड़े आ, काम करके और उसमें कार्विंग करके एक सौ कड़ी चैन की बनाई थी, और उसको आप गले भी पहन सकते हो। और उसके बाद मैंने जैसे एक लालटेन भी बनाई थी, वो दो हज़ार छः की सबसे पहले मेरी जो कला है ना मेरी, वो वो सबसे पहले मेरी वो कला थी दो हज़ार छः के अंदर। वो लालटेन की खासियत क्या थी कि वो धातु की बनी हुई थी, आ, मात्र एक पॉइंट तीन सेंटीमीटर की ऐसी थी। तो उसमें क्या केरोसिन की तीन बूंद डालने से दो, दो या तीन दिन बूंद डालने से पंद्रह सेकंड वो चलती थी। तो उसका लिम्का बुक का रिकॉर्ड था। उसके बाद से मेरे मन में, मेरे विचार में एक, एक ऊर्जा उत्पन्न होती ना, तो वैसे ऊर्जा उत्पन्न हुई और नए नए कार्य करता रहता हूँ मैं।
बिल्कुल, आपसे जानना चाहेंगे कि हर कोई सी भी आर्ट होती है उसे सीखने में काफ़ी टाइम लगता है, तो क्या ये आपका पुश्तैनी काम है?
देखो, मेरा जो पुश्तैनी काम है वो मार्बल की मूर्तियों का है, ठीक है। वो जो मिनीचर जो काम है मेरा वो एक गॉड गिफ्ट आप समझ लीजिए। और ये मैंने जो मिनीचर जो काम सीखना मैंने स्टार्ट किया ना, एक यूट्यूब में देख के मैंने सीखा है, क्योंकि यूट्यूब में कई लोग चा, चावल होते हैं ना, तो चावल पे नक्काशी तो करते नहीं, वो पेंटिंग जैसे बनाते हैं, ए बी सी डी बनाए और कुछ, तो उसको देख के मैंने सोचा कि इसमें कार्विंग का काम तो कहीं दिखा नहीं मुझे, तो उस दिमाग को लगा के फिर मैंने कार्विंग काम स्टार्ट किया मैंने। वो आज तक फिर दो हज़ार छः से लेके आज तक अभी मैं हर मिनीचर काम किया है मैंने।
जी, तो ये थे हमारे साथ Navratna Prajapati जी। इनका साफ तौर पर कहना है कि जो भले ही यूट्यूब से देख के इन्हें प्रेरणा मिली हो, लेकिन उसके बाद इन्होंने इस प्रकार की आकृतियां बनाई हैं जिसकी वजह से ये दीवार पे जो आप देख सकते हैं कई प्रकार के रिकॉर्ड्स इन्होंने हासिल करे हैं, भले वो लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड हो, यूनिक बुक ऑफ रिकॉर्ड हो, Guinness book of world record हो। तो इन तमाम पुरस्कारों के बाद भी एक ऐसी इन्हें प्रेरणा मिली Shri Ram जी की पेंसिल की नोक पे आकृति बनाने की, जो कि वाकई में बहुत लुभावनी और जैसा कि इन्होंने भी कहा नंगी आंखों से उसे देख नहीं सकते, लेंस का उपयोग उस मूर्ति को, उस आकृति को देखने में किया जा सकता है। और कहते हैं ना कि नवरत्न जी का जो काम है सूक्ष्म काम है, और ऐसे ही हमारे जो गुण होते हैं वो भी सूक्ष्म होते हैं जो किसी को दिखते नहीं। हमारे गुणों की ही तरह नवरत्न जी ने भी उस सूक्ष्म चीज़ को दुनिया के सामने लाने का एक प्रयास किया है जो वाकई में काबिल तारीफ़ है। सहयोगी कैमरामैन अजय के साथ उमंग माथुर, Navtej TV, Jaipur.